संस्कृत व्याकरण की श्रृंखला में आज हम लोग शब्द रूप के बारे में जानेंगे। शब्द रूप किसे कहते हैं, ये कितने प्रकार के होते हैं, इनका प्रयोग कैसे किया जाता है, आदि आदि। शब्द रूप क्या होते हैं? संज्ञा तथा सर्वनाम के स्थान पर जो शब्द कर्ता के रूप में प्रयोग किए जाते हैं, वह शब्द रूप कहलाते हैं। शब्द रूप कौन क्या कहते हैं, किसे कहते हैं कि जो शब्द संज्ञा तथा सर्वनाम के स्थान पर कर्ता के रूप में प्रयोग किए जाएँ, वह शब्द रूप कहलाते हैं। जैसे बालक, राम, रमा, मुनि, नदी, फल, गुरु, ऋषि, तत्, यत, एतत् इत्यादि। अब आपको बताते हैं कि शब्द रूप कितने प्रकार के होते हैं। शब्द रूप कई प्रकार के होते हैं, जैसे अकारांत, इकारांत, उकारांत, रेकारांत, तकारांत, नकारांत, सकारांत आदि आदि। अब इनको कैसे पहचानते हैं कि ये हैं क्या, क्या है और इन्हें कैसे पहचानेंगे? अकारांत इकारांत है क्या? अब जैसे इनके बोलने से पता चल रहा है अकारांत, आ अक है अंत में जिसके, यानी कि आ स्वर, आ और आ स्वर जिस शब्द के अंत में है, तो अकारांत किसे कहते हैं? जिसके सर, जिस जिस शब्द के अंत में आ या आ स्वर है उन्हें अकारांत स्वर कहते हैं। जैसे बालक, क, बालक क, क के अंत में क्या है स्वर, कौन स्वर? आ। बालक, राम, रमा, लता, फलम आदि। अब ये अकारांत, इकारांत, उकारांत ये रूप तीनों लिंगों में बनते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग। लिंग के बारे में आपको पिछली वीडियो में, हमने पिछली वीडियो में का बताया था। अगर आपने नहीं देखा है तो आप मेरे Sanskrit Bodh चैनल में जाके देख सकते हैं। तो अकारांत पुल्लिंग में कैसे रूप बनते हैं? जैसे बालक, राम, देव, ऐसे। और अकारांत स्त्रीलिंग में कैसे रूप बनते हैं? रमा, लता, सखा आदि। और इसी तरीके से अकारांत नपुंसक लिंग में रूप क्या बनते हैं? फल, पुष्प, पुस्तक आदि। अब आपको अकारांत पुल्लिंग का एक रूप पढ़ के सुनाएंगे, उनको पढ़ने का ढंग बताएंगे, याद करने का ढंग बताएंगे। जैसे बालक, बालक के रूप बताएंगे। इसमें सात विभक्तियां हैं, तीन वचन हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन।
कैसे पढ़ते हैं? बालकः बालकौ बालकः, बालकम बालकौ बालकान, बालकेन बालकाभ्याम बालकै, बालकाय बालकाभ्याम बालकेभ्यः, बालकात् बालकाभ्याम बालकेभ्यः, बालकस्य बालकयो बालकानां, बालके बालकयो बालकेषु, हे बालक हे बालकौ हे बालकाः। इस तरीके से ये रूप पढ़े जाते हैं तीनों विभक्तियों में। अब इनको पढ़ने की एक ट्रिक, याद करने की ट्रिक बताते हैं। इनको एक एक वचन करके याद करिए। जैसे एक वचन में बालकः बालकम बालकेन बालकाय बालकात बालकस्य बालके, इस तरीके से आप याद करिए। और द्विवचन और बहुवचन में काफ़ी विभक्ति विभक्तियाँ सेम होती हैं, तो ये याद करना बहुत आसान होता है। प्रथमा विभक्ति वो एक वचन ज़्यादा अच्छे से याद करना चाहिए। द्विवचन में कैसे? से बालको बालको, प्रथमा और द्वितीय विभक्ति एक जैसी होती है। फिर तृतीया, चतुर्थी और पंचमी विभक्ति एक जैसी होती है, बालकाभ्याम बालकाभ्याम बालकाभ्याम। फिर षष्ठी और सप्तमी विभक्ति एक जैसी होती है, बालकयो बालकयो। तो द्विवचन कितना आसान है याद करना। इसी तरीके से बहुवचन में कैसे याद करते हैं? जैसे आप प्रथमा व्यक्ति में बालकः, द्वितीया में बालकान, तृतीया में बालकई और चतुर्थी और पंचमी एक जैसी होती है, बालकेभ्या बालकेभ्या। षष्ठी में बालका नाम, सप्तमी में बालकेशु। इस तरीके से बालक के रूप बनते। और इसी तरीके से अकारांत पुल्लिंग के सारे रूप इसी तरीके से बनेंगे। एक रूप आप याद कर लीजिए, सारे रूप अकारांत पुल्लिंग के एक जैसे रूप बनेंगे। आप उस तरीके से कंठस्थ कर सकते हैं, याद कर सकते हैं, कहीं पर भी आप इनका प्रयोग कर सकते हैं। अब आपको अकारांत स्त्रीलिंग के रूप बताएँगे, कैसे लिखे जाते हैं, कैसे पढ़े जाते हैं। अकारांत स्त्रीलिंग में रमा का रूप बताते हैं। इसमें भी सात विभक्तियां हैं, तीन वचन हैं। अब इसमें एक वचन पढ़ते हैं। एक वचन कैसे होते हैं? प्रथमा में रमा, द्वितीया में रमाम, तृतीया में रमया, चतुर्थी में रमायई, पंचमी षष्ठी एक जैसी है, रमायः रमाया, सप्तमी में रमायाम, संबोधन हे रमे। ठीक, अब द्वितीय द्विवचन पढ़ते हैं। द्विवचन में क्या होता है कि इसमें प्रथमा द्वितीय एक जैसी है, चतुर्थी तृतीया चतुर्थी पंचमी एक जैसी है, फिर षष्ठी सप्तमी एक जैसी है। तो इसलिए द्विवचन बहुत आसान होता है याद करना। तो प्रथमा द्वितीया में क्या है? रमे रमे। तृतीया चतुर्थी पंचमी में क्या है? रमाभ्याम रमाभ्याम रमाभ्याम। षष्ठी सप्तमी में क्या है? रमियो रमियो, संबोधन हे रमे।
इसके बाद बहुवचन को पढ़ते हैं। बहुवचन कैसे होता है? दो दो विभक्तियाँ इसमें भी एक जैसी हैं। रमा रमः। फिर तृतीया में रमा भी, चतुर्थी पंचमी एक जैसी है, रमाभ्या रमाभ्या, षष्ठी में रमाणाम, सप्तमी में रमासु। इस तरीके से पूरा रूप कैसे बनता है? रमा रमे रमा, रमाम रमे रमा, रम्या रमाभ्याम रमाभि, रमायै रमाभ्याम रमाभ्या, रमायः रामाभ्याम रमाभ्या, रमायः रमयो रमणाम, रमायाम रमयो रमासु, हे रमे हे रमे हे रमा। अब आकारांत नपुंसकलिंग के रूप पढ़ेंगे फल के। सात विभक्ति, तीन वचन, फलम फले फलानी, फलम फले फलानी। अब इसके ये प्रथमा द्वितीया में तीनों वचन एक जैसे होते हैं। मतलब जो एक वचन में दो विभक्तियाँ एक जैसी हैं, द्विवचन में दो विभक्तियाँ एक जैसी हैं, बहुवचन में दो विभक्तियाँ एक जैसी हैं। फलम फले फलानी, फलम फले फलानी। फलेन फलाभ्याम फलाभि, फलाय फलाभ्याम फला फलाभ्या, फलात् फलाभ्याम फलभ्या, फलस्य फलियो फलानाम, फले फलियो फलेषु। ठीक? तो इसमें द्विवचन और बहुवचन तो बहुत ही आसान है। इसमें दो विभक्तियाँ एक जैसी, फले फले, फिर तृतीया चतुर्थी पंचमी एक जैसी, फलाभ्याम फलाभ्याम फलाभ्याम, फिर षष्ठी सप्तमी एक जैसी, फलियो फलियो। इसी तरीके से बहुवचन में भी दो व्यक्तियाँ एक जैसी, फलानी फलानी, फिर फलाभी तृतीया में और फलाभ्या फलाभ्या चतुर्थी पंचमी में, षष्ठी में फलानाम और सप्तमी में फलेषु। ठीक है? तो पूरे रूप कैसे बनते हैं? फलम फले फलानी, फलम फले फलानी, फलेन फलाभ्याम फलाभि, फलाय फलाभ्याम फलाभ्या, फलात फलाभ्याम फलभ्या, फलाभ्या, फलस्य फलियो फलानाम, फले फलियो फलेषु। नपुंसक लिंग लगभग लगभग पुल्लिंग की तरह ही बनते हैं। कहीं कहीं थोड़ा अंतर है, नहीं अगर आकारांत पुल्लिंग के रूप की तरह ही बनते हैं। ठीक? अब समझते हैं इकारांत शब्द रूप क्या होते हैं। जैसा कि इसके शब्द से समझ में आ रहा है, एक आर, एक अंत, जिसके अंत में एक हो, अर्थात ई और ई हो, उसे इकारांत शब्द रूप कहते हैं। जैसे हरि, सखी और वारी, मुनि, इस तरीके के मति, इस तरीके के जो रूप होते हैं वो इकारांत रूप होते हैं। अब आपको इकारांत पुल्लिंग के शब्द रूप बताएँगे हरि के कैसे पढ़े जाते हैं। हरि हरि हरिया, हरिम हरि हरीन, हरिणा हरिभ्याम हरिभ्या, हरे हरिभ्याम हरिभ्या, हरे हरिभ्याम हरिभ्या।
अब हरे हरियो हरिणाम, हरो हरियो हरीशु, इस तरीके से इसके रूप बनते हैं। इसमें भी द्विवचन और बहुवचन का दो दो करके सिमिलर होते हैं। जैसे हर प्रथमा द्वितीय हरि हरि है और तृतीय चतुर्थी पंचमी एक जैसी है, हरिभ्याम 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 और षष्ठी सप्तमी एक जैसी है, हरियो हरियो। इसलिए आप ट्रिक से याद करेंगे तो बहुत जल्दी याद हो जाएंगे। इस तरीके से हरि के रूप बनते हैं और इसी तरीके से इकारांत स्त्रीलिंग के सारे रूप बन जाएंगे। एक रूप आप याद कर लीजिए, उसी तरीके के उस टाइप के आपको इकारांत स्त्रीलिंग के सारे रूप बन जाएंगे।
आगे की व्याकरण हम अगली कक्षा में चर्चा करेंगे। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और आगे के नोटिफिकेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।